बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कल यानी कि मंगलवार को निफ्टी बैंकनिफ्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और कल कल के लिए आपको काफ़ी हेल्प हो ट्रेडिंग करने में, खासकर निफ्टी बैंकनिफ्टी में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है और पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट रहता है। अब दोस्तों लास्ट टाइम हमने क्या डिस्कस किया डिस्कस किया था, एक पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, इसको दोस्तों याद रखना और लाइफ टाइम इसको अप्लाई करना आपको ना बहुत काम आने वाला है। हर बार मैं आपको एक चीज़ बताता हूं, जब भी मार्केट गैप अप ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन हो, हमारी क्या स्ट्रेटजी रहती है। अगर गैप अप ओपन हुई है तो हम क्या करेंगे, पंद्रह से तीस मिनट का वेट करेंगे, उसके बाद पंद्रह मिनट वाली कैंडल को हम दोनों साइड से मार्क कर लेंगे, ठीक है। तो जैसे ही वो कैंडल दोबारा से ऊपर की साइड टूटती है और ऐसे प्राइस एक्शन बनना जरूरी है, जैसे ही प्राइस एक्शन बनता है तो हम कॉल साइड बैठते हैं। अगर ये नीचे की साइड टूटती है, प्राइस एक्शन बनता है, तो हम पुट साइड बैठते हैं। अब दोस्तों आज अगर आप देखोगे तो सेम टू सेम यही हुआ जो हमने प्लानिंग की थी लास्ट वाली वीडियो में। हमने क्या किया, मार्केट हुई gap up open, heavy gap up open हुई, हमने पंद्रह मिनट का जो ये कैंडल थी उसको मार्क किया। मार्क करने के बाद आप देखिए कुछ देर, बहुत देर तक मार्केट साइडवेज रही, तकरीबन एक घंटा साइडवेज रहने के बाद मार्केट ने ऊपर की साइड ब्रेक किया। हमको ब्रेक करने के बाद कॉल साइड नहीं बैठना है, मार्केट जब वापस से प्राइस एक्शन बनाए उसके बाद हमको कॉल साइड बैठना है। और उसके बाद देखिए कितना बड़ा मोमेंटम आज बैंक निफ्टी ने दिया है हमको, जिसने कल की वीडियो फॉलो की होगी जबरदस्त प्रॉफिट लेके निकला होगा। ये सेम टू सेम स्ट्रेटजी दोस्तों हमारी गैप डाउन में भी रहती है। अब बात आती है कि मैं पुट साइड क्यों गया आज। देखिए दोस्तों, मैंने सुबह जब आपको नौ बज के सात, नौ बज के सात मिनट पर मैंने आपको एक व्यू दिया था कि दोस्तों आज मार्केट गैप अप ओपन हो सकती है, दो दिन बाद मार्केट खुल रही है तो इंतजार करें, कम मात्रा में ट्रेड करें, क्योंकि ज़्यादा गैप अप ओपन हो गई तो मार्केट साइडवेज हो सकती है। हम पुट साइड तभी जाएंगे जब मार्केट चौंतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे ट्रेड करना शुरू करेगी, वरना हमें कॉल साइड ही सोचना है। गैप अप ओपन होने के बाद बार प्रॉफिट बुकिंग आने की वजह से मार्केट डाउन साइड आ सकती है, लेकिन अगर नीचे से दोबारा ऊपर जाना शुरू हुई तो शुरू करें तो हम तुरंत कॉल साइड जाएंगे और मार्केट आज अगर नीचे आई तो रिकवरी कर सकती है। ये मैंने व्यू दिया था। लेकिन मैं पुट साइड क्यों गया दोस्तों वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए चौंतीस सात सौ का हमने पुट दिया, कितने पे, एक सौ साठ से एक सौ अस्सी पे, और इस ये ना तीन बार दो सौ अट्ठाईस तक जाके आया है, यानी कि चालीस पचास पॉइंट आपको आराम से मिले हैं। तीन बार मौका मिला है प्रॉफिट बुकिंग करने का। वो इसलिए मिला दोस्तों, तीन बार क्यों कर रहा हूँ, हमने एंट्री ली थी इस कैंडल की यहाँ पे, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग सीधी सी बात है, रेसिस्टेंस है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और आराम से चालीस पचास पॉइंट हमको पुट साइड मिले। फिर दूसरी बार मिले, फिर ये तीसरी बार हमको यहाँ तक लो लगाया मार्केट ने, तीन बार हमको चालीस से पचास पॉइंट मिले। लेकिन बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुक नहीं कर पाए, उनके दिमाग में बस एक बात रहती है कि दिल्ली निफ्टी बैंकनिफ्टी हमको सौ डेढ़ सौ पॉइंट देगी, दिल्ली बैंक निफ्टी हमारे फंड को डबल करेगी। भाई समय पर प्रॉफिट बुकिंग किया करो। उसके बाद मैं कॉल साइड इसलिए ही नहीं गया क्योंकि बार बार अगर आपको C E P E C E P की मैं ज़्यादा टिप्स दूंगा तो लोग टिप्स के भरोसे ज़्यादा रहेंगे, सीखने से उनका मतलब ख़त्म हो जाता है। इसलिए दोस्तों मैं ज़्यादा ओवर ट्रेडिंग कभी भी नहीं करता हूँ। जो ये मोमेंटम था, इस मोमेंटम में मैं किसी काम में बिजी था और नेक्स्ट मोमेंटम की मुझे एक्सपेक्ट मतलब मैं सोच ही नहीं रहा था कि इतना बड़ा मोमेंट आएगा। यहाँ तक मैं सोच रहा था क्योंकि यहाँ पर एक रेसिस्टेंस बन रहा है और मार्केट ने आज किसी भी रेसिस्टेंस को रिस्पेक्ट नहीं किया, इतनी ज़बरदस्त बाइंग थी। इसीलिए दोस्तों आज मैं पुट साइड गया। कॉल साइड के टाइम पे मैं अवेलेबल नहीं था, नहीं तो हम कॉल साइड भी चले जाते। लेकिन दोस्तों सीख क्या है, वही है कि भाई अगर आपको बैंक निफ्टी निफ्टी में 40 पॉइंट 50 पॉइंट मिल रहे हैं तो भाई अपना प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश किया करो। ये मत सोचा करो कि इसका स्टॉप लॉस लग गया। भाई स्टॉप लॉस उसका लगता है जिसमें हमें पॉइंट ही ना मिले हो, लेने के बाद सीधा डाउन साइड चली जाए। जो 40-50 पॉइंट आपको देके जा रही है मार्केट तो उसको आप घर के घर पे क्यों नहीं लेके जा रहे? ये आपको लाइफ टाइम काम आएगा दोस्तों, इसको सीखा करो इस चीज़ को। टिप्स के भरोसे मत रहो। ज़्यादा टिप्स मैंने इसलिए नहीं दिया क्योंकि मार्केट में ये जो मोमेंटम था, ये, ये वाला, ये बिल्कुल सोच के परे था, किसी ने भी नहीं सोचा था। यहाँ तक हम मोमेंटम, बुलिश मोमेंटम कैप्चर कर रहे थे। तो चलिए दोस्तों शुरू कर रहे हैं। मंगलवार को क्या हो सकता है मार्केट में। मार्केट ने क्लोजिंग दी है दोस्तों पैंतीस हजार तीन सौ चौवन के आसपास क्लोजिंग दी है। अगर कल फ्लैट बैंक निफ्टी ओपन होती है, फ्लैट ओपन होके जैसे ही इस चौ इस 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 रेंज को ऊपर की साइड तोड़ती है, पैंतीस हजार चार सौ के ऊपर निकलती है, प्राइस सेक्शन बनाती है, हम कॉल साइड बैठ जाएंगे। चालीस से पचास पॉइंट का एसएल रहेगा, वन इस टू टू हमारा टारगेट रहेगा। पैंतीस हज़ार पाँच सौ, छः सौ या फिर पैंतीस हज़ार सात सौ तक लास्ट मार्केट जा सकती है। ऊपर की साइड दोस्तों स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, ठीक है। अब मान लो बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, अगर डाउन साइड आना शुरू होती है तो बिल्कुल भी आप ज़्यादा बियरिश ज़्यादा बियरिश नहीं मत होना, कम से कम कब तक नहीं होना, जब तक पैंतीस हज़ार सौ से नीचे मार्केट ट्रेड ना करना शुरू कर दे। नहीं तो अगर गैप डाउन ओपन हुई तो दोस्तों मार्केट साइडवेज जा सकती है, बहुत देर तक साइडवेज रह सकती है। अगर फ्लैट ओपन होके नीचे आना शुरू हुई और पैंतीस हज़ार सौ के अगर नीचे आना शुरू होती है, प्राइस सेक्शन बनाती है, तो आप पुट साइड बैठ सकते हो। चालीस पचास पॉइंट का एसएल डाल के वन टू आपका पुट साइड टारगेट रहेगा। टारगेट आपका आज का लो ही रहेगा चौंतीस आठ सौ का। अगर निफ्टी पैंतीस हज़ार सौ से नीचे आके प्राइस एक्शन बनाना शुरू करती है तो। अगर कोई रिस्की ट्रेडर है तो भाई ये जो यहाँ पे मान लो बैंक निफ्टी ओपन हुई और ओपन होने के बाद पंद्रह से तीस मिनट में पीसीआर वगैरह डेटा चेक करना, ग्लोबल साइन देखना कैसे जा रहे हैं, और यहाँ पे अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनती है तो चालीस पचास पॉइंट आप ले सकते हो पुट साइड।
शुरुआत में ही अगर फ्लैट ओपन होके मार्केट 15 मिनट की कैंडल को मार्क कर लेना और उसके नीचे दिन का लो तोड़ती है तो आप 40-50 पॉइंट ले सकते हो। सेफ ट्रेडर को 35,100 या फिर मैं तो सीधा बोलता हूँ भाई कल एक्चुअल में मोमेंटम तभी आएगा जब 35,000 या 34,900 के नीचे आना मार्केट शुरू हो जाएगी। आपको जो ऑप्शन बायर होते हैं उनके लिए मोमेंटम तभी अच्छा रहेगा, वरना आपको कल ज़्यादा पुट साइड नहीं सोचना है अब तक के एनालिसिस के अनुसार। अगर कल तक कुछ डेटा चेंज होता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब मान लो bank Nifty gap up open होती है, सीधा इसी किसी रेंज में पैंतीस हज़ार पाँच सौ, पैंतीस हज़ार चार सौ पचास की रेंज में ओपन होती है, तो हमारी सेम वही स्ट्रेटजी रहेगी। वेट कीजिए 15 से 30 मिनट का, 15 मिनट की कैंडल को मार्क कीजिए, जिस साइड निकल के प्राइस सेक्शन बनाए उसी साइड हमको बैठना है। गैप ओपन होने के बाद अगर 15 मिनट की कैंडल के बाद मार्केट दिन का लो तोड़ती है, 40-50 पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। और ये आपको लेवल 35,000 का एक साइकोलॉजिकल लेवल या फिर 35,100 का आपको, क्योंकि ये स्विंग है, यहाँ से मार्केट यहीं पे आके मार्केट रुक सकती है अगर नीचे आना शुरू हुई गैप ओपन होने के बाद, ठीक है। अगर गैप ओपन होती है 15 मिनट की कैंडल को ऊपर क्रॉस करके प्राइस एक्शन बनाती है, आज की तरह जैसे ऊपर क्रॉस किया प्राइस एक्शन बनाया, तो ऐसे हम फिर कॉल साइड बैठ जाएंगे, 40-50 पॉइंट का एसएल डाल के वन टू हमारा टारगेट हो जाएगा, ठीक है। अब मान लो bank Nifty gap down open होती है, इसी किसी रेंज में ओपन होती है, तो हम पुट साइड तभी बैठेंगे दोस्तों जब 15 मिनट की कैंडल को दिन के लो को क्रॉस करके प्राइस एक्शन बनाएगी बैंक निफ्टी। अगर 15 मिनट की कैंडल के बाद 30 मिनट की कैंडल के बाद अगर बैंक निफ्टी नीचे आना शुरू होती है, प्राइस एक्शन बनाती है, 40-50 पॉइंट का एसएल डाल के वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। अब निफ्टी देख लेते तो दोस्तों, निफ्टी में क्या चक्कर चल रहा है। निफ्टी भी भाई सिमिलर एनालिसिस है बैंक निफ्टी के, इसमें ही मैंने एक लेवल मार्क किया जो कि इसका अब नेक्स्ट रेसिस्टेंस है 16,350 का। निफ्टी अगर दोस्तों फ्लैट ओपन होती है और आज के हाई को क्रॉस करती है, प्राइस एक्शन बनाती है, 20-30 पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। आपको 16,350 के लेवल देखने को मिल सकते हैं अगर 16,300 से ऊपर निकलना शुरू करती है मार्केट, यानी कि आपको 70-80 या फिर 100 पॉइंट निफ्टी में आराम से मिल सकते हैं ऊपर की साइड। अगर आज जैसा मोमेंटम रहा तो भाई ज़्यादा भी मिल सकते हैं। अगर आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना आता तो आप उसको भी, उन पॉइंट्स को भी ले सकते हो। अब मान लो निफ्टी फ्लैट ओपन होके डाउन साइड आना शुरू करती है, तो आपको तब तक पुट साइड नहीं बैठना है जब तक मैं इसको चार्ट को थोड़ा सा अपडेट बड़ा कर देता हूं दोस्तों, ताकि आपको ना अच्छे से समझ में आ जाए। मान लो निफ्टी फ्लैट ओपन होती है इसी किसी रेंज में, फ्लैट ओपन होने के बाद नीचे आना शुरू करते हैं, तो दोस्तों ये जो स्विंग है ना, जहां पे निफ्टी ने बॉक्स बनाया था, ये वाला स्विंग, ठीक है, इसको मार्क कर लीजिए इस स्विंग को।
जब तक निफ्टी इसके नीचे आना शुरू नहीं करती है, ठीक है, इसके नीचे आके क्लोजिंग देना शुरू नहीं करती है, प्राइस एक्शन नहीं बनाती है, तब तक आपको पुट साइड नहीं बैठना है। यानी कि कम से कम निफ्टी को साठ से सत्तर से अस्सी पॉइंट नीचे आना होगा, और दो सौ इक्यासी है, दो सौ के नीचे आना होगा, प्राइस एक्शन बनानी होगी। अगर ऐसा होता है बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। फिर ये गैप फिल हो सकता है दोस्तों, अगर इसके नीचे आना शुरू करती है और इस दिन के लो को भी तोड़ती है, आज के लो को, तो फिर ये गैप फिल हो सकता है निफ्टी में। तो यहाँ पे आने के बाद इसको तोड़ती है तो आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। सोलह हज़ार एक सौ पचास के नीचे आना शुरू करती है तो आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, नहीं तो बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए पुट साइड और आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। वन इस टू टू आपका टारगेट रहेगा। अब मान लो निफ्टी दोस्तों गैप अप ओपन होती है। देखिए दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, कभी भी मार्केट लगातार इतने दिन गैप अप ओपन होगी ऊपर जाएगी, गैप अप ओपन होगी ऊपर जाएगी, ऐसा नहीं सोच सकते हो। आज की जो मार्केट है उसने किसी भी रेसिस्टेंस को रेस्पेक्ट नहीं किया है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये कभी रिस्पेक्ट ही नहीं करेगी रेसिस्टेंस को। इसीलिए मार्केट को सुप्रीम बोला जाता है, क्योंकि मार्केट कभी-कभी ऐसा काम कर देती है कि किसी को भी समझ में नहीं आता है। आज जो ये बाय ये बुल रन आया है दोस्तों, इसमें इसने आज सभी रेसिस्टेंस को ख़राब कर दिया, किसी भी रेसिस्टेंस को रेस्पेक्ट नहीं किया। लेकिन जो नए लोग हैं दोस्तों मार्केट में जो नए आए हैं वो सोचते हैं कि फिर मार्क-, अभी मार्केट कभी भी रेसिस्टेंस को रेस्पेक्ट नहीं करेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट दोस्तों मार्केट रेसिस्टेंस को रेस्पेक्ट करती है, पाँच से दस परसेंट कई बार नहीं कर पाती है रेस्पेक्ट, इसीलिए इसको सुप्रीम बोला जाता है। और इसीलिए बोलते हैं कि सौ परसेंट एक्यूरेसी किसी की भी नहीं है, ठीक है, इसीलिए बोलते हैं दोस्तों, जैसे कि आज के मोमेंट को आप देख लीजिए, जीता जागता उदाहरण है, ठीक है। तो अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है, मान लो इसी किसी रेसिस्टेंस के आसपास ओपन होती है, तो एक नेगेटिव कैंडल बनते ही या फिर दिन का लो क्रॉस करते बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। आप पुट साइड बैठ सकते हो, आपका टारगेट यही रहेगा सोलह हज़ार दो सौ पचास तक का। अगर मान लो गैप अप ओपन होती है तीन सौ बीस के आसपास या फिर तीन सौ पचास के आसपास, फिर दोस्तों आपके पास ज़्यादा पॉइंट निफ्टी में बचेंगे नहीं। गैप अप ओपन होती है, पंद्रह मिनट की कैंडल को क्रॉस करती है, प्राइस सेक्शन बनाती है, जब तक दोस्तों ये रेसिस्टेंस आ जाएगा, तो जब तक इस रेसिस्टेंस को क्रॉस, रिस्की ट्रेडर तो गैप अप ओपन होने के बाद दिन का हाई दोबारा से क्रॉस करती है, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा, ट्रेड ले सकते हो। लेकिन रिस्की ट्रेडर के लिए दोस्तों फिर कुछ बचेगा नहीं। तो कल मैं सलाह दूंगा आपको फॉर एजुकेशन पर्पज़ के लिए कि आप निफ्टी से थोड़ा सा बच के रह सकते हो, क्योंकि निफ्टी के पास ऊपर की साइड दोस्तों स्पेस नहीं है। अगर आज की तरह बुल रन आएगा तो भाई फिर तो आप बिल्कुल ट्रेड ले सकते हो, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालना, इससे ज़्यादा की आपको ज़रूरत नहीं है। अब मान लो निफ्टी दिन की गैप गैप डाउन ओपन होती है, इसी किसी रेंज में अगर ओपन होती है दो सौ चालीस, दो सौ तीस के आसपास अगर गैप डाउन ओपन होती है तो आपको इसी स्विंग को मार्क करके रखना है जब तक इस स्विंग के नीचे ना निकल जाए। जैसे ही 16,200 क्रॉस करती है, प्राइस एक्शन बनाती है, वन टू आपका टारगेट रहेगा, बीस तीस पॉइंट का आप एसएल डाल के पुट साइड बैठ सकते हो, ठीक है। ये हमारे दोस्तों लेवल रहेंगे निफ्टी में। लेकिन एक चीज़ याद रखना, अगर गैप डाउन ओपन होती है तो दोस्तों मार्केट में सेलिंग प्रेशर आ सकता है। बैंक निफ्टी में हम सेलिंग प्रेशर नहीं सोच रहे थे, लेकिन अगर निफ्टी डाउन आती है तो बैंक निफ्टी भी डाउन आ सकती है, ठीक है। तो अगर गैप डाउन ओपन होती है तो एकदम से मत कूदना, पंद्रह से तीस मिनट का वेट करना। उसके बाद जब दिन का लो क्रॉस करती है, प्राइस एक्शन बनाती है, जैसे कि आज बनाया ये पंद्रह मिनट की कैंडल आपने मार्क की, जैसे ही ऊपर गई प्राइस एक्शन बनाया, ज़बरदस्त आपको मोमेंटम देखने को मिला। ऐसे ही अगर कल भी डाउन साइड आके ऐसा ही मोमेंटम नीचे की साइड देखने को मिलता है तो आप बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के वन टू टू आपका टारगेट रहेगा। और अगर आज का लोन टूट जाता है तो बिल्कुल डेफिनेटली मार्केट इस जो ये गैप छोड़ा इसको फिल कर सकती है। सोलह हज़ार चालीस के लेवल आपको फिर से देखने को मिल सकते हैं अगर यहाँ से सेलिंग प्रेशर आया, क्योंकि अगर मार्केट को अब नया हाई बनाना है तो दोस्तों ऊपर कंटिन्यू करना होगा, या फिर आपको एक पोज कैंडल यहाँ पे दिन के टाइम फ्रेम में देखने को मिल सकती है। तो ये लेवल थे दोस्तों, ये अभी के लेवल है इंट्राडे के, मतलब ये एक फंडामेंटली और टेक्निकली मिक्स से लेवल है दोस्तों आज के टाइम के। अगर रात भर में कुछ डेटा चेंज होता है तो फिर मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा, लेकिन आप मार्किंग जरूर करके रखिए, चार्ट में जो लेवल बताएं उनको मार्क करके जरूर रखिए, क्योंकि जो डेली वीडियो को फॉलो करता हूं उनको मेरी सुबह के व्यू की भी ज़रूरत नहीं है, सुबह जो व्यू देता हूं। और मेरी क्या दोस्तों किसी की भी टिप्स फॉलो मत कीजिए, ये मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ। किसी भी टिप्स फॉलो में मैं कभी भी आपको ये नहीं बोलता कि आप इस ट्रेड में एंट्री कीजिए, इसलिए मैं कभी भी आपको नहीं बोलता कि इस ट्रेड से आप एग्जिट कीजिए, प्रॉफिट बुकिंग कीजिए। खाली मैं ट्रेड दे के आपको बता देता हूँ कि अपडेट दे देता हूँ कि हमारी ट्रेड ने इतने पॉइंट गेन कर लिए, हमारी ट्रेड ने इतने पॉइंट गेन कर लिए। टारगेट हिट हो जाए तब भी मैं ये नहीं बोलता हूँ कि प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं कोई कॉल टिप्स नहीं देता हूँ, ना ही मैं आपको कॉल टिप्स देने के लालच में घुसेड़ना चाहता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि आप कुछ न कुछ सीखो और खुद के दम पर करो। तो आशा करता हूँ मेरी बात को आप समझ रहे होंगे दोस्तों। इसलिए आज मैं पुट साइड जाने के बाद मैं कॉल साइड नहीं गया, क्योंकि अगर मैं टिप्स ही देता रहूँगा दोस्तों आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, आप खाली टिप्स के ऊपर आपका भरोसा ज़्यादा बढ़ जाएगा। और मैं थोड़े से इस मोमेंटम में अवेलेबल भी नहीं था, फिर मैं जब आया तो मैंने देखा कि मोमेंटम ऑलरेडी आ चुका है, इतना मोमेंटम मैं सोच नहीं रहा था, इसलिए मैं फिर कॉल साइड नहीं गया और हमने पुट साइड ही थोड़े बहुत पॉइंट्स लेके, और मैं एग्जिट करने के लिए तो नहीं बोला, लेकिन मैंने बोला कि भाई इतने पॉइंट मिल गए वो काफ़ी है, ठीक है। अब भाई कोई प्रॉफिट ही बुकिंग ना करे, किसी को पचास साठ पॉइंट कम लग रहे हैं तो मैं क्या बताऊं भाई, ये ऑप्शन ट्रेडिंग है, पकड़ के नहीं बैठ सकते हो, टाइम डिके भी लगता है, सौ बातें होती हैं।
तो आज का वीडियो यहीं तक था दोस्तों। अगर अभी तक आपने हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो ये ओरिजिनल चैनल है हमारा, इसको ध्यान रखिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साठ हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर हैं, एक्टिव मेंबर हैं, अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं पोस्ट पर, क्योंकि लोगों को दोस्तों कुछ ना कुछ मिलता है। जैसे कि बहल की हमने स्टडी दी थी, आज दो सौ साठ का हाई मार दिया, बीस तीस पॉइंट ऊपर चला गया, कल ही मैं हमने इसके बारे में बताया। तो ऐसी स्टडी मैं आपको पेपर ट्रेड के लिए देता रहता हूँ और बहुत सारी चीज़ें लाइव मार्केट में अपडेट करता रहता हूँ। आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी अपनी ट्रेडिंग लाइफ में अगर आप टेलीग्राम को भी फॉलो करते हो तो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हो। ओरिजिनल चैनल को ज्वाइन करना, क्योंकि इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फेक चैनल हैं, उनको दोस्तों फॉलो मत करना, उनके एक्टिव मेंबर आपको नहीं मिलेंगे, ये बोट मेंबर हैं उनके, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी लाइक करके ज़रूर बताना, एक कमेंट ज़रूर छोड़ना दोस्तों अपना प्यारा सा, जिससे मेरा की हौसला बढ़ता है। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक वीडियो पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।